Hindi standard four, chapter number four, Battuta का जूता। बतूता मतलब इस इंसान का नाम बतूता है और उसका जूता देखिए आप यहाँ पे देख सकते हैं कैसा है, अजीब सा। तो उसके बारे में ये पोयम है। चलिए, इब्न बतूता पहन के जूता, कौन है ये? इब्न बतूता इसका नाम है, जो अपना जूता पहन के निकल पड़े तूफान में। कहाँ पे निकल पड़े हैं? तूफान में। कैसे जूते पहने? उनको लगता है कि ऐसे जूते पहन के मैं तूफान में जाऊंगा तो मुझे कुछ नहीं होगा, तो उसने ऐसे जूते पहने और निकल पड़ा तूफान में। थोड़ी हवा नाक में घुस गई, घुस गई थोड़ी कान में। इतना बड़ा तूफान होगा तो हवा तो घुस ही जाएगी नाक में, कान में, कहीं पे भी, है ना। तूफान थोड़ा थोड़ी कोई देखता है कि ये बतूता है तो मैं उसके पास नहीं जाऊंगा, उसके साइड में से होके चला जाऊं। तूफान है वो तो कहीं पे भी चला जाएगा। कभी नाक को कभी कान को मलते इब्न बतूता। अब इतना बड़ा तूफान है, धूल मिट्टी हवा सब कुछ उसके कान में, नाक में, आंख में सब जगह पे घुस जाता है, तो सब मस, मसल रहा है, वो मलता रहता है। हम करते हैं ना, अगर हमारी आंख में कुछ चला जाए तो कैसे करते हैं हम, वैसे ही अपना कान नाक सब मलता है। इसी बीच में निकल पड़ा उनके पैरों का जूता। ये सब एक तरफ तूफान, एक तरफ सब कान में नाक में घुस रहा है और वो चलता जा रहा है आगे आगे, और इसी बीच में उसका जूता निकल पड़ा। देखो यहाँ पे उसका जूता निकल गया। उड़ते उड़ते जूता उनका जा पहुंचा जापान में। जूता निकल गया और कहाँ पे चला गया? जापान में। और इतना बड़ा तूफान है, कोई भी चीज़ अपनी जगह पे रहेगी नहीं रहेगी, इधर से उधर सब उड़ता रहता है। तो उसका जूता निकला और सीधा जापान में पहुंच गया। इब्न बतूता खड़े रह गए मोची की दुकान में। और इब्न बतूता कहाँ पे गए फिर? मोची की दुकान में दूसरा जूता बनवाने। एक था और एक तूफान में उड़कर जापान चला गया। ऐसे कोई निकलता है तूफान में? कभी नहीं निकलना चाहिए, सब उड़ जाता है, हम भी नहीं खड़े रह सकते। ये तो अच्छा हुआ जूता सिर्फ जापान पहुंच गया, वरना इब्न बतूता खुद जापान पहुंच जाता, पता भी नहीं चलता। गया उड़ते उड़ते, लिखा सबने, इब्न बतूता का जूता उड़ते उड़ते जापान पहुंच गया। ओके, नेक्स्ट, इब्न बतूता कहाँ खड़े रह गए? तो इब्न बतूता मोची की दुकान में खड़े रह गए। क्यों खड़े थे? अपना जूता बनवाने के लिए, उड़ गया ना उसके लिए। तो इब्न बतूता मोची की दुकान में खड़े रह गए। लिखा सबने? आ गया सबको समझ में? चलिए आगे, अब है भाषा की बात। नीचे दिए शब्दों के विलंब शब, विलोम शब्द लिखिए। उसके उल्टे लिखने हैं। विलोम यानी उसके उल्टे। हंसना तो रोना, ये विलोम हुए। आया समझ में? लिखिए सब। हंसना तो रोना, जाना फिर आना, घुसना तो निकलना, पहनना तो उतारना। लिखा सबने? रोना, आना, निकलना और उतारना। आया सबको समझ में? लिखा सबने? चलिए पेज टर्न कीजिए। चलिए सेकंड, नीचे दिए शब्दों में जो शब्द अलग है उसके सामने टिक लगाइए। आपको लाइन देखनी है और उसमें से जो अलग है उसमें आपको टिक करना है। आया समझ में? नाक, कान, आंख, हवा, क्या अलग है? हवा, तो हवा में टिक करना है। फिर भारत, जापान, दिल्ली, चीन, क्या अलग है? दिल्ली, तो वो टिक करना है। किस तरह से अलग है? ये सारे देश है और दिल्ली स्टेट है, राज्य है, इसीलिए वो अलग है। फिर है मोची, इब्न बतूता, किसान और अध्यापक, ये सारे जो काम करते हैं वो है। और इब्न बतूता एक इंसान का नाम है और ये जो काम करते हैं उनके नाम है। आया समझ में? किया ठीक सबने? चलिए आगे। तीसरा, नीचे दिए अनेक शब्दों के लिए एक शब्द लिखिए। मतलब बड़े डिटेल में हमके हमको दिया है और हमें उसके लिए एक शब्द में आंसर लिखना है। ये सब आपके एग्जाम में आएगा, ओके। जो जूते चप्पल ठीक करता है, कौन जूते चप्पल ठीक करता है? तो मोची, तो आपको लिखना है मोची, ओके। नेक्स्ट, जो मकान, वरना इब्न बतूता खुद जापान पहुंच जाता, पता भी नहीं चलता है ना। आया समझ में सबको? ये कौन है? बतूता, और उसके जूते के बारे में पोयम थी। ये एक फनी कैरेक्टर है।
न, फिर इसमें है नए शब्द। इब्न बतूता तिलस्मी कहानियों का प्रसिद्ध पात्र। कौन है ये? तिलस्मी कहानियाँ, ये कहानियों का एक भाग है और उसका ये पात्र है। फिर है तूफान, तेज आंधी जिसमें वर्षा भी हो। तूफान मतलब बारिश, पवन, ये सब इधर से उधर सब होता रहता है, वो तेज आंधी, एकदम जोर से हवा चलती है ना, वो। मलना मतलब रगड़ना, ऐसे ऐसे हम आंख में नाक में कुछ चला जाए तो करते हैं ना, वो। मोची, जूते चप्पल ठीक करने वाला, उसका जूता चला गया था तो वो मोची के पास गए ना, तो वो मोची कौन है? मोची जो जूते और चप्पल ठीक करता है वो है। आया समझ में सबको? चलिए अब है अभ्यास कार्य। इब्न बतूता जूता पहनकर किसमें निकल पड़े? किसमें निकल पड़े इब्न बतूता? तूफान में। फिर इब्न बतूता के हवा कहाँ कहाँ घुस गई? उसको कहाँ कहाँ पे घुस गई थी हवा? नाक में और कान में। आया समझ में? चलिए फिर क्या है, अब लिखना है। ये मौखिक थे, इसके सिर्फ आंसर देने थे, अब ये लिखने हैं। आप मेरे साथ बुक में लिखना, ओके। इब्न बतूता के पैरों से जूता कैसे निकल गया? तो इब्न बतूता के पैरों से जूता निकल गया किस तरह से? तो नाक और कान में हवा घुस गई थी, उसको मलते समय इब्न बतूता के पैरों से जूता निकल गया। कब निकल गया? नाक और कान को मलते समय। उनकी आंख में और अरे सॉरी नाक में और कान में तूफान की हवा घुस गई थी ना, तो वो मल रहे थे, तो उसी बीच उनका जूता निकल गया। आया समझ में? फिर है इब्न बतूता का जूता जापान कैसे पहुंच गया? तो इब्न बतूता का जूता तेज आंधी में उड़ते उड़ते जापान पहुंच गया। तो हम किस तरह से लिखेंगे इसे? आया समझ में सबको? पता चला? आपने शायद वो गाना सुना हो तो, इब्न बतूता पहन के जूता पहने तो करता है चुर, है ना, वो अरशद वारसी का सॉन्ग है, वो इसी के बारे में है। अगर नहीं सुना हो तो आप सुनना। इब्न बतूता पहन के जूता पहने तो करता है चुर, ऐसा वाला, वो भी इस कहा इस पोएम के ऊपर से ही फिल्माया गया है, आप देखना, ओके। आ गया सबको समझ में? कोई भी क्वेरी हो तो बोलना, ओके।
अब आपका होमवर्क क्या है? तो आपको ये नए शब्द सारे याद करने हैं और अपनी नोटबुक में लिखने हैं। फिर ये क्वेश्चन आंसर्स तीनों के तीनों, ओके। फिर ये विलोम शब्द पेज टर्न कीजिए, ये क्वेश्चन नंबर टू, ये थ्री, ये फोर और ये दोनों कुछ करने की बात में दो और तीन। सारा का सारा आपको आपकी हिंदी की नोटबुक में लिखना है, ओके। तीन पेज है, thirty one, thirty two and thirty three, तीनों के ऊपर से आपको एक्सरसाइज लिखनी है और नए शब्द लिखने हैं। तो आपका होमवर्क है page number thirty one, thirty two, thirty three पर से नए शब्द और सारी की सारी एक्सरसाइज आपको आपकी हिंदी की नोटबुक में लिखनी है। आ गया समझ में? ओके, thank you. लिखिए राजगीर। फिर जो अभिनय करता है, कौन करता है? अभिनेता। लिखिए अभिनेता। जो कविता लिखता है, कौन लिखता है कविता? कवि। तो लिखिए कवि। जो सोने चांदी का काम करता है, सोने चांदी का काम कौन करता है? सुनार। तो लिखिए सुनार। जो मिट्टी के बर्तन बनाता है, मिट्टी के बर्तन कौन बनाता है? कुम्हार। जो लोहे का काम करता है, कौन करता है लोहे का काम? लुहार। लिखा सबने? आया सबको समझ में? चलिए आगे। नीचे दिए शब्दों के सही वर्ण विच्छेद चुनकर टिक लगाइए। वर्ण विच्छेद मतलब उनकी जो संधि होती है वो हमें अलग करनी है। मतलब कान, तो क को आ की मात्रा लगी है तो पहले क आधा, उसको आ की मात्रा बाजू में, फिर न आधा और अ, ऐसा क्या है ये, तो ये उसका सही वर्ण विच्छेद है। तो ये सेकंड नंबर में आपको टिक करना है। फिर क्या है? नाक, तो न आधा प्लस आ प्लस क आधा और अ, तो ऐसा क्या है ये, तो फर्स्ट में आपको टिक करना है। फिर है बतूता, तो उसमें क्या आएगा? ब आधा प्लस अ, फिर त आधा प्लस उ प्लस त आधा प्लस आ, ऐसा क्या है ये सेकंड वाला, तो सेकंड में आपको टिक करना है। ओके, फिर नेक्स्ट तूफान, तो त आधा प्लस उ प्लस फ आधा प्लस आ प्लस न आधा प्लस अ, तूफान, ये फर्स्ट नंबर वाला।
किया ठीक सबने? आया सबको समझ में? हो गया सबका, आ गया सबको समझ में? चलिए अब है कुछ करने की बात यहाँ पे। तो इब्न बतूता के बारे में आप क्या सोचते हैं लिखिए। आपको इब्न बतूता के बारे में लिखना है कि वो कैसा था, क्या करता था, क्यों करता था। तो एक तो पहले फनी कैरेक्टर है वो, फिर उसने अपने से नाप से ज़्यादा बड़े बड़े जूते पहने और ऐसे भयंकर तूफान में निकल पड़ा। निकलता है कोई और इतने बड़े जूते पहनता है कोई? नहीं पहनता है। इब्न बतूता के बारे में लिखना है कि वो कैसा था, क्या करता था, क्यों करता था। तो एक तो पहले फनी कैरेक्टर है वो, फिर उसने अपने से नाप से ज़्यादा बड़े बड़े जूते पहने और ऐसे भयंकर तूफान में निकल पड़ा। निकलता है कोई और इतने बड़े जूते पहनता है कोई? नहीं पहनता है। तो उसके बारे में आप क्या सोचते हो वो आपको लिखना है। तो आप इस तरह से लिख सकते हैं, इब्न बतूता की लंबी सी दाढ़ी थी। कैसा था वो? उसको लंबी सी दाढ़ी थी। वे अपने पैरों में बहुत बड़े जूते पहनते थे। वो जूते कैसे पहनते थे? बहुत ही बड़े, जिसके कारण वे स्वयं को संभाल नहीं पाते थे। बड़े बड़े जूते पहनते तो वो अपने आप को संभाल पाते नहीं थे। एक बार वे ऐसे फिसले कि उनका जूता सीधा जापान पहुंच गया। एक बार वो कैसे फिसले? ऐसे फिसले कि उनका जूता जापान पहुंच गया और मोची की दुकान पर ही खड़े रह गए। इसलिए हमें अपने ही नाप के जूते पहनने चाहिए। हमें कैसे जूते पहनने चाहिए? अपने ही नाप के। किसी किसी बच्चे को ऐसा शौक होता है कि अपने से बड़े जो जूते होते हैं उनमें पैर डालकर फिर उनके चप्पल पहन के निकल पड़ते हैं। आपने शायद देखा होगा कोई कोई छोटे बच्चे को ऐसे करते हुए। तो हमें अपने ही नाप के जूते पहनने चाहिए, बड़े नाप के जूते नहीं पहनने चाहिए, वरना हम गिर जाएंगे। फिर क्या है, तूफान के समय क्या होता है आपको पता है, है ना? सब हर तरफ बारिश, हवा एकदम तेज चलती है, खिड़की दरवाजे टकराने लगते हैं अगर अच्छे से फिट बंद नहीं किए हो तो। बहुत धूल उठती है, पवन आती है बहुत जोर जोर से। तूफान के समय बहुत तेज हवा चलती है, पेड़ पौधे जोर जोर से हिलने लगते हैं, धूल उड़ने लगती है, चलना मुश्किल हो जाता है। पशु पक्षी भी अपने अपने घरों में मतलब घोंसलों में छिप जाते हैं। कभी कभी तूफान अपने साथ बारिश भी लेकर आता है। आया समझ में सबको? पता चला? आपने शायद वो गाना सुना हो तो, इब्न बतूता पहन के जूता, पहने तो करता है चुर, है ना वो? अरशद वारसी का सॉन्ग है, वो इसी के बारे में है। अगर नहीं सुना हो तो आप सुनना। इब्न बतूता पहन के जूता पहने तो करता है चुर, ऐसा वाला, वो भी इस कहा इस पोएम के ऊपर से ही फिल्माया गया है, आप देखना, ओके।